दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे phonetics को, जिस पर मैं दो ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। लिंग्विस्टिक्स पर मैंने एक वीडियो बनाई थी, उसके बाद में phonetics क्या होता है इसके बारे में बताया था। और इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा कुछ ऐसा जो हर टाइप के एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो में मैं आपको वॉवल्स के बहुत सारे साइंस के बारे में बताऊंगा कि कौन-कौन से साइन होते हैं और उनको याद कैसे किया जा सकता है। दोस्तों, जितने भी टाइप के साइंस होते हैं उन सबको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। चलिए मैं मिलता हूं आपको इस वीडियो के खत्म होने के बाद में।
दोस्तों, ये वीडियो समझने के लिए आपको पिछली वीडियोस देखनी पड़ेंगी, तो बहुत ज़रूरी है कि आप उन वीडियोस को जाकर देखो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज मैं आपको phonetics में मोस्ट इंपॉर्टेंट और मोस्ट कंफ्यूजिंग टॉपिक समझाने जा रहा हूं। हम कहानी को वहीं से शुरू करते हैं जहां हमने छोड़ी थी। इंग्लिश लैंग्वेज में 26 अल्फाबेट्स होते हैं, ए से लेकर जेड तक गिन लेना 26 होते हैं। A B C D E F G H ऐसे करके 26 अल्फाबेट्स होते हैं और इन 26 अल्फाबेट्स से 44 टाइप के साउंड्स निकलते हैं। कितने टाइप के? 44 टाइप के। लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था। अब आप सबको पता होगा 26 अल्फाबेट्स में से 5 तो वॉल्स होते हैं और 21 क्या होते हैं? कॉन्सोनेंट्स। इन 5 वॉल्स से 20 टाइप के साउंड्स निकलते हैं दोस्तों, और इन 21 कॉन्सोनेंट से 24 टाइप के साउंड्स निकलते हैं। टोटल मिलाकर हो गए 44 साउंड्स। तो आप कहोगे कि हाँ, इन 5 वॉवल्स से इतने सारे साउंड्स निकलते हैं। हाँ, इन 5 वॉवल्स से इतने सारे साउंड्स निकलते हैं, 20 टाइप के साउंड्स निकलते हैं। कितने टाइप के? 20 टाइप के। तो आज हम पढ़ेंगे वॉवल साउंड्स को कि वॉवल्स में से कितने टाइप के साउंड्स निकलते हैं। 20 टाइप के निकलते हैं, मैंने आपको बताया। ये 20 भी दो पार्ट्स में डिवाइड होते हैं दोस्तों। पहला टाइप होता है मोनोफ्थोंग्स का, जो होते हैं 12, और दूसरे होते हैं डिफ्थोंग्स, जो होते हैं 8। कितने होते हैं? 8। तो दोनों मिलाकर हो गए 20 साउंड्स। मैं एक बार फिर से ऊपर से आता हूं। अंग्रेजी भाषा में 26 अल्फाबेट्स होते हैं, जिसमें से 5 वॉवल्स होते हैं। वॉवल्स निकालते हैं 20 साउंड्स, और 20 में से 12 तो मोनोफ्थोंग्स होते हैं और 8 होते हैं डिफ्थोंग्स। यहां तक कहानी समझ में आ गई होगी। अब आगे बढ़ते हैं, मोनोफ्थोंग्स को हम समझते हैं। मोनोफ्थोंग्स का पहले इस वर्ड का मतलब समझने की कोशिश करते हैं। देखो, मोनो का मतलब होता है अकेला। ये पुरानी लैंग्वेज का एक वर्ड है। मोनो का मतलब होता है अकेला। आपने मोनोलॉग सुना होगा, मोनो मतलब अकेला, और थोंगोस का मतलब होता है साउंड, अकेला साउंड, यानी सिंगल साउंड की बात हो रही है यहाँ पर। वॉवल्स में से जो सिंगल साउंड निकलते हैं उनको मोनोफ्थोंग्स कहा जाता है, और एक और नाम से बुलाया जाता है प्योर वॉवल साउंड। जो साउंड प्योर होते हैं, मिले हुए नहीं होते किसी के साथ में, यानी ऐसे वॉवल्स जिनमें सिंगल साउंड निकलता हो उनको मोनोफ्थोंग्स कहा जाता है। तो हम इन 12 साउंड्स को देखते हैं। सबसे पहले ये जो सिंबल आपको दिख रहा है इसको बोलते हैं ई, मतलब long E. For example sheep, बीच या रीच। सेकंड मोनोफ्थोंग है, ये जो सिंबल आपको दिख रहा है इसको बोलते हैं ई। क्या बोलते हैं? ई। मतलब अगर हम hindi के हिसाब से पढ़ने की कोशिश करें तो वो बड़ा वाला ई था और ये छोटा वाला ई है। एग्जाम्पल देखिए अच्छे से समझ में आएगा, जैसे सिट, हिट या फिर शिप। तो ये छोटी ई जहां पर आ रही है उसके लिए ये वाला सिंबल यूज होगा। नेक्स्ट is ऊ। देखो जो ये यू है, ये दो स्लांटिंग लाइंस के बीच में दो डॉट्स लगकर होता है, तो ये ऊ का साउंड, बड़े ऊ का साउंड प्रोड्यूस करता है। जैसे स्कूल, शूट, जबकि छोटे ऊ का सिंबल ऐसे बनेगा। ये दो स्लांटिंग लाइंस के बीच में ऐसा वाला ऊ हो तो हम कैसे बोलेंगे ऊ, जैसे फुट या फिर पुट। नेक्स्ट साउंड is ए। ये दो स्लांटिंग लाइंस के बीच में अगर ई हो तो इसे हम कैसे बोलेंगे ए, जैसे एंड या फिर बेड। नेक्स्ट is अ। ये दो स्लांटिंग लाइंस के बीच में अगर ऐसा साइन आपको दिखे तो इसे बोलेंगे हम अ, जैसे द या फिर टीचर। तो टीचर में भी अ ऐसा साउंड आ रहा है ना, यहां पर आपको थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है इन दोनों में। नेक्स्ट is अ। इसके लिए हम कौन सा वर्ड यूज कर सकते हैं, जैसे गर्ल या फिर बर्ड, बर्ड। तो अ ऐसे साउंड के लिए हम इस सिंबल का यूज करेंगे। नेक्स्ट is अ। इसके लिए हम बोलेंगे डोर, फ्लोर। नेक्स्ट is ए। तो यहां पर आपको समझने की जरूरत है, ऐसा लग रहा है जैसे दो अल्फाबेट्स आपस में जुड़े हुए हैं, ए और ई, लेकिन इसमें एक ही टाइप का साउंड प्रोड्यूस हो रहा है अ, जैसे man, cat. Next is a. तो यहां पर ये इस टाइप का साइन आपको मिले तो इसको बोलते हैं अ, जैसे अंडर, अप, अप, अंडर या अप। नेक्स्ट is आ, मतलब जैसे फादर, इसको बोलते हैं अ और इसको बोलते हैं आ, अंडर, फादर। नेक्स्ट होता है अ, जैसे हॉट, पॉट। तो ये बारह हो गए प्योर वॉल्स, जिनको हम बोलते हैं मोनोफ्थोंग्स। क्या बोलते हैं? मोनोफ्थोंग्स, क्योंकि इनमें एक ही टाइप का साउंड निकलता है। दूसरे होते हैं डिप्थोंग्स, जो कि आठ होते हैं। ये डिप्थोंग्स में डी आई जो होता है ना, इसका मतलब होता है टू, यानी दो साउंड्स मिलकर जो बनते हैं, ये प्योर नहीं होते क्योंकि ये दो साउंड्स मिलकर बनते हैं, इसलिए इनको डिप्थोंग्स कहा जाता है। तो सबसे पहले ये ई और आई, ये दोनों मिलकर बनाते हैं ए, जैसे प्रे, ब्रेक, एक। दूसरा होता है ए और आई, ये दोनों मिलकर बनाते हैं आई, जैसे क्राइम, लाइट, बाइट, हाइट। तो ए और आई मिलकर बनाते हैं आई। नेक्स्ट है ऑय, ऑय, जैसे boy, oil. Next is O, for example no, low, slow. Next is औ, जैसे क्राउन या फिर now. Next is year, I और ए मिलकर बनता है ईयर, जैसे नियर, बियर, पियर। जब ये ई और ए मिलते हैं तो बनते हैं एयर, जैसे एयर, फेयर या फिर चेयर। और लास्ट में ये यू और ए मिलकर बनते हैं उअ, जैसे पुअर या फिर टूअर। तो दोस्तों ये थे आठ डिप्थोंग्स। इससे पहले मैंने आपको बताया मोनोफ्थोंग्स। तो ये ट्वेंटी वॉवल साउंड्स के बारे में मैंने आपको बताया।
अब ये कॉन्सोनेंट साउंड्स जो होते हैं ये 24 टाइप्स के होते हैं, चौबीस तरह के। और इसमें क्या होता है, आपके वोकल ट्रैक्ट्स जो होते हैं ना, जैसे आपकी टंग हो गई, टीथ, लिप्स, नोज, ये सब लंग्स से आने वाली हवा को, फेफड़ों से आने वाली हवा को ब्लॉक करते हैं, तब जाके साउंड्स निकलते हैं। ये सारे के सारे ट्रैक्ट्स जो मैंने आपको बताया, नोज, लिप्स, ये सब आने वाली हवा को या तो कंप्लीटली ब्लॉक कर लेते हैं या फिर पार्शियली।
फॉर एग्जाम्पल ट और ड को बोलते हुए आपकी जो ज़ुबान है, आप बोल के देखो, ट और ड,
ये आपके मुंह में जो रूफ होती है, छत होती है, उसके आगे वाले एरिया को टच करती है।
जबकि आप प और ब बोलकर देखो, प और ब,
आपके जो दोनों लिप्स हैं वो आपस में जुड़ते हैं।
जबकि क और ग बोलते वक्त हमारी टंग का पीछे वाला हिस्सा काम करता है। जबकि आप नोट करना, म और न बोलते वक्त हमारी नाक से हवा पास होती है, म और न। जबकि वहीं ह बोलते वक्त हमारे गले से डायरेक्टली साउंड आता है, ह।
तो इसी चीज को आज हम इस वीडियो में थोड़ा और डिटेल में समझते हैं दोस्तों। तो एक नोटबुक निकाल कर नोट कर लो, जिस भी साउंड को निकालने में जब आपके लिप्स आपस में जुड़ते हैं या फिर टच भी करते हैं, उन साउंड्स को हम बोलते हैं बायलेबियल साउंड्स। क्या बोलते हैं? बायलेबियल साउंड्स। ऐसे साउंड्स कौन-कौन से होते हैं?
ब, फ, म और व।
तो ऐसे साउंड्स जिनको निकालने में आपके लिप्स आपस में जुड़ते हैं उनको हम बोलते हैं बायलेबियल साउंड्स। जबकि ऐसे साउंड्स जिनको निकालते वक्त हमारे आगे के टीथ्स, आगे के दांत नीचे वाले लिप को टच करें, उन साउंड्स को हम लेबिया डेंटल साउंड्स कहते हैं। जैसे
फ या व, आप बोलकर देखो, फ या व, आपके ऊपर वाले दांत नीचे वाले होठ को टच करेंगे। जबकि दोस्तों कुछ साउंड्स ऐसे होते हैं जिनमें आवाज़ नहीं निकलती, सिर्फ हवा बाहर आती है, जैसे कि और और अब दोस्तों मैं एग्जाम्पल देकर आपको समझाता हूं। पहले आप ये समझ लो कि इन दोनों साउंड्स को निकालते वक्त, मैं एग्जाम्पल देकर समझाऊंगा, इन दोनों साउंड्स को निकालते वक्त हमारी जो टंग होती है, हमारी जो जीभ होती है, वो ऊपर और नीचे वाले दांतों के बीच में होती है। जीभ पूरी नहीं होती है दोनों दांतों के बीच में, जीभ की जो टिप होती है आगे वाला एरिया वो, और ये टी एच का साउंड निकालते हैं। जैसे आप देखना, फर्स्ट वाले को बोलते हुए गले में वाइब्रेशन नहीं होती, जबकि सेकंड वाले को बोलते हुए गले में वाइब्रेशन होती है। जैसे फर्स्ट वाले को मैं किसी वर्ड के अंदर बोलूँ तो मैं बोलूँगा थिंग। इस वाले वर्ड में टी एच को बोलते हुए गले में वाइब्रेशन नहीं हुई और लिप्स और जो टंग थी वो एकदम रेस्ट मोड पे थी, जबकि दिस इसको बोलते हुए गले में वाइब्रेशन होती है। अब नेक्स्ट होते हैं वेलर साउंड्स। दोस्तों वेलर साउंड्स को बोलने के लिए हमारी जो जीभ होती है उसका बैक वाला हिस्सा हमारे मुंह के पीछे वाली एक सॉफ्ट प्लेट होती है उसकी तरफ उठता है। वो बैक वाला हिस्सा ऊपर की तरफ सॉफ्ट प्लेट की तरफ ऊपर उठता है। नेक्स्ट होते हैं ग्लोटल साउंड्स, जो ग्लॉटिस के एकदम पास आने से, मतलब एकदम क्लोज लाकर प्रोड्यूस किए जाते हैं, जैसे कि ह। अब मैं आपको 24 कॉन्सोनेंट साउंड्स को एक एक करके समझाने की कोशिश करता हूं ताकि आपको ढंग से समझ में आए। जैसे सबसे पहले हम लोग लेते हैं पी साउंड। अब हम इसको ऐसे बोलते हैं प, लेकिन इंग्लिश में इसको बोला जाता है फ। पी के साथ में एच जुड़ा हुआ रहता है, इसलिए इसका साउंड निकलता है फ। जब हम इसको बोलते हैं पेन तो वो पेन नहीं फैन, फैन होता है, फैन। अब सेम टी वाले साउंड के साथ में भी ऐसा ही होता है, उसके साथ में भी एच मिक्स्ड होता है। जैसे ट नहीं बोलेंगे इसको, ठ बोलेंगे, टाइम। इसको हम टाइम नहीं बोलेंगे, टाइम बोलेंगे, टाइम। और के वाले साउंड के साथ में भी सेम होता है, इसको क नहीं ख बोलते हैं, ख, खाई। आपको याद रखना है इन तीन के साथ में पी, टी और के, इनके साथ में एच जुड़ा हुआ रहता है। नेक्स्ट है ब। ये बी वाले साउंड को निकालते हैं ब, ऐसे। ध्यान रखना है इसको बै नहीं बोलना है, ब बोलना है, ब। जैसे कि बैग, बैग बोलते हैं ना कई लोग, बैग, बैग नहीं होता है। वैसे ही ये होता है ड, से हम बोलते हैं डॉग। तो हमको जो स्ट्रेस डालना है वो डी पे डालना है, ना कि ओ पे। कई बच्चे बोलते हैं डोग, डोग नहीं होता, वो डॉग होता है, डॉग। सेम जी के साथ में भी होता है ग, जैसे कि गेट, गेट नहीं गेट। लेकिन एफ वाले कॉन्सोनेंट के साथ में फ नहीं होता दोस्तों, इसको हम बोलते हैं फ, यानी फिट। जैसे फ़िश, जब हम फ़िश बोलते हैं सिर्फ़ इसका साउंड बाहर आता है। सेम वी वाले कॉन्सोनेंट के लिए व, ये ब नहीं व होता है। दोस्तों बहुत ज़्यादा मिस्टेक होती है व और ब में फ़र्क समझने में, जैसे कि व्यू। अब दोस्तों वो साउंड्स आते हैं जो मैंने आपको बताए थे बीच में, टी एच और टी एच को प्रोनाउंस करने में। जैसे एक होता है thanks और एक होता है देयर. अब thanks और देयर है तो दोनों ही टी एच, लेकिन अलग अलग तरीके से बोले जाते हैं। There, thanks. Thanks को बोलने में आपके गले में वाइब्रेशन नहीं होती, लेकिन देयर को बोलने में वाइब्रेशन होती है। और दोनों में आपकी जो जीभ, टंग की जो टिप है वो दोनों दांतों के बीच में आती है। नेक्स्ट है कॉन्सोनेंट एस, इसको बोलते हैं स, यानी सेट। लेकिन इसके बाद वाला ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, ज़। दोस्तों इसको बोलते वक्त आपका ज़ का साउंड निकलता है, जैसे ज़ीरो। बहुत सारे लोग इसको गलत तरीके से बोलते हैं, लोग बोलते हैं ज़ीरो, ज़ीरो नहीं होता, ज़ीरो होता है, ज़ीरो, ज, ज का साउंड निकलता है। नेक्स्ट कॉन्सोनेंट साउंड है एस, इसको बोलते हैं श, यानी शिप। श। नेक्स्ट साउंड है य। दोस्तों यहाँ पर जेड और एच को मिलाया गया है तब जाकर ये साउंड मिला है। जैसे हम बोलते हैं मेजर, तो यहाँ पर मेजर होता है, मेजर नहीं होता। कई लोग इसको मेजर बोलते हैं लेकिन मेजर नहीं होता, ये मेजर होता है, मेजर, प्लेजर। जबकि एच वाले कॉन्सोनेंट को हम बोलते हैं ह, जैसे होल, ह। एम वाले साउंड को बोलते हैं म, मिस। एन वाले को बोलते हैं न, नीड। दोस्तों यहाँ पर नीड वाला एन तो आ गया, लेकिन यहाँ पर एक और एन होता है जो अंग का साउंड निकालता है, लॉन्ग, अंग, सिंग, सॉन्ग में अ वाला साउंड निकलता है। नेक्स्ट कॉन्सोनेंट है सी एच, इसको बोलते हैं छ, जैसे चैप्टर, पिच, छ। नेक्स्ट है ज, इसको बोलते हैं ज, jam, is. Next one is the र साउंड, are, इसको बोलते हैं राइट, राइट। दोस्तों अमेरिकन एक्सेंट के अंदर र का साउंड जो होता है वो रोलिंग करके आता है, राइट, राइट। जबकि वाले कॉन्सोनेंट को बोला जाता है य, जैसे यस, और वाई ई ए आर को बोला जाता है यर, इसको ईयर नहीं ईयर बोला जाता है। नेक्स्ट साउंड है व, जैसे वट। दोस्तों ये डब्ल्यू वाले साउंड को निकालने के लिए आपको पाउट बनाना पड़ता है, जैसे वेट। आपको ध्यान रखना पड़ेगा ये वी से अलग होता है, वेट। और लास्ट जो साउंड है वो है ल, एल को बोलते हैं ल, जैसे फील। उम्मीद करता हूं इस छोटी सी वीडियो से आपको कॉन्सोनेंट साउंड समझ में आए होंगे। फिलहाल आज की इस वीडियो में बस इतना ही।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर लिया तो मैं उम्मीद करता हूं आपको कॉन्सोनेंट साउंड सारे समझ में आए हैं। अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूं आपको सारे कॉन्सोनेंट साउंड समझ में आ गए हैं दोस्तों। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में।